हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। देखिए ये latkan kaise banega, ये कपड़ा मैं लेनी हूँ, बनारसी सिल्क है। अब इसकी लंबाई देखते हैं, चौड़ाई कितना है। इसकी लंबाई मैं ली हूँ पाँच इंच, पाँच इंच मैं चौड़ाई भी ली हूँ। अब एक और कपड़ा लेना है। अगर आपके पास इस तरह है तो आप दोनों साइड वही कपड़ा लगा सकते हैं। मेरे पास कपड़ा कम है इसलिए मैं दूसरा कपड़ा नीचे रेड कलर का इसका अस्तर लगा रही हूँ। आपके पास ज़्यादा है तो दोनों ही कपड़ा लगा सकते हैं। फिर इसको उल्टे के साइड रखना है और इसको चौकोर में इसको सिलते जाना है। फिर सुई को रोक देना, फिर इसको घुमा के इसको सिलते जाना है। फिर यहाँ कोने पे भी सुई को रोक देना है, फिर दूसरे साइड भी इसको सिलते जाना है। फिर यहाँ भी रोक देना और फिर इसको सिलते जाना है। अब चारों साइड इसको बंद कर देना है और सिलाई को डबल कर लेना है। मैं इसमें सिलाई को डबल कर ले रही हूँ। अब इसको निकाल देना है। अब इस तरह कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। अब इस सेंटर में इसको दो फोल्ड करना है और इसको मार्का लगा लेना है। फिर दूसरे साइड में इसको मार्का लगा लेना है। इसको सेंटर में चार फोल्ड करना और इस सेंटर में कुटका लगा लेना है। इसमें एक छोटा सा कुटका लगा लेना है। थोड़ा सा कुटका को मैं इसमें बड़ा कर रही हूँ। अब चारों कोने को कुटका इस पर लगा देना, पलटने में आसानी होगी। अब इसको, इसको सीधे के साइड इसमें पलट देना है। अब यहाँ से सारा कपड़े इसको निकाल के इसको सीधा कर लेना है। और यहाँ पे इसको सीधा कर लेना कपड़े को।
अब इसको कोई चीज़ लेना है, इसका ये इसका कोना निकाल लेना, चारों साइड इसका कोना निकाल लेना है। किसी चीज़ से आप इसका कोना सही से इसको निकाल सकते हैं। अब कोई चीज़ नुकीला लेना है और इसको कोने को इसको निकाल लेना है। अब इसको इसका कोना बराबर से इसको निकाल लेना फिनिशिंग से, चारों साइड इसका कोना निकाल लेना है। अब इसको सीधे से एक सिलाई इसमें चौकोर में लगा देना है। अब सीधे से एक सिलाई मैं लगाते इसमें जा रही हूँ। अब ये मैं डोरी ले ली हूँ और इसको डबल फोल्ड में करना है और इसमें मैं सिलाई लगाते जा रही हूँ। ये और, और ये में मैं इसको फोल्ड कर ली हूँ और इस पर सिलाई लगाते जा रही हूँ। अब इसको सिलाई को मैं कटिंग करके इसको साइड में कर देना है। सिलाई को डबल मैं कर ली हूँ। अब इसको कटिंग करके निकाल देना है। अब मैं सुई धागा ले ली हूँ और इसको इसमें अंदर करके यहाँ पे ये दो बार इसको पक्का कर लेना है। अब इसको अंदर को पास करना है। अब इसको अंदर को पास करना है, दूसरे साइड इसको ले जाना है और यहाँ पे इसको हल्के हाथ से इसको खींच ऊपर को खींचते जाना धागा को। अब इसको मैं पलट ली हूँ डोरी को। अब इसको डबल फोल्ड करना है, फिर एक और फोल्ड करना है और हल्का सा यहाँ पे एक कुटका लगा देना सेंटर में, बीच सेंटर में कुटका लगा देना है, थोड़ा सा इसको बड़ा कर देना है। अब अब यहाँ पे ऐसे सीधा मार्का करना चौकोर में, फिर दूसरे साइड भी ऐसे इसको मार्का कर देना है।
अब डोरी को लेना है और सीधे साइड से उल्टे साइड को पास करना है। और इसको आधा इंच से मैं इसको सिलते यहाँ तक जाना है, फिर यहाँ से फिर सिलाई उठाना, फिर यहाँ तक इसको सिलते जाना है। फिर दूसरे साइड भी ऐसे इसको सिलते जाना है। अब एक साइड का हो गया, अब दूसरे साइड भी ऐसे करना है और इसको डोरी को सीधा सेंटर में इधर इस दूसरे साइड घुमा लेना है। फिर आधा इंच लेकर कपड़ा जैसे वो सिलाई लगा ऐसे दूसरा भी सिलाई इसमें लगा लेना है। इसको बराबर से पकड़ लेना और इस पर मैं सिलाई लगाते जा रही हूँ। यहाँ पे इसको निकाल लेना है, फिर इसको पीछे करके फिर इसको फिर बीच सेंटर से इसको सिलते जाना दूसरे साइड में। अभी उल्टे साइड इसको रखना है और इस तरह कपड़े को कटिंग करके निकाल लेना है और इसको सीधे के साइड इसको पलट देना है। देखिए लटकन बन के तैयार हो गया। देखिए कितना अच्छा लग रहा है लटकन। आप भी बना सकते हैं बहुत आसान तरीके से। हाय फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो शेयर लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।